Guys welcome to TriDev Investment Lab. Guys नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। तो गाइस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ लेटेस्ट ऐसे stocks जिसमें कि आप swing trade और intraday भी कर सकते हैं। आप कम समय में काफ़ी अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो चलिए बिना देर के हुए डायरेक्टली मैं आपको चार्ट पर लेकर चलता हूँ और वो सारे मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने वन डे का चार्ट लगा रखा है आवास फाइनेंसर का, जो कि आप देखें तो गाइस अभी आपको ये बुलिश कैंडल लगातार तीन दिनों से देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें इसके अगले दिन के कैंडल्स की तो गाइज अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये एक टारगेट अचीव कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो है एक टारगेट अचीव करता हुआ नजर आ रहा है 1503 का, और इसको ब्रेकआउट करके ऊपर भी गया था, लेकिन ये शेयर अभी आपको थोड़े जो है अपने टारगेट से नीचे चलता हुआ देखने को मिला, यानी कि गाइस ये टारगेट आज अचीव किया है। लेकिन अगले दिन के कैंडल की बात करें गाइस तो अगले दिन आपको ये जो टारगेट अचीव किया, तो जैसा कि आप जानते हैं टारगेट अचीव करने के बाद इसको थोड़ा सा शेयर में रिट्रेसमेंट देखने को मिलती है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे बीरिश देखने को हो सकता है कि मिले अगले दिन के प्रॉफिट बुकिंग के अनुसार। लेकिन अगर गाइस अगले दिन फिर से आपको बुलिश कैंडल्स मिलते हैं तो आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। तो चलिए थोड़े से प्राइस एक्शन को भी फोकस करते हैं, ऐसे क्या हो सकता है अगले दिन। जैसा कि आप देखें प्राइस एक्शन को फोकस करें तो आप देख सकते हैं कि शेयर जो है काफ़ी ऊपर तक था, जो कि इसका प्राइस अगर देखेगा तो इसका प्राइस काफ़ी ऊपर तक था, जो लगातार शेयर में आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिले और उसके बाद जो है डाउन ट्रेंड बनाते हुए शेयर जो है यहाँ तक, जो कि आप देख सकते हैं 1385 तक आया और इसके बाद आपको एक क्लियर चांस मिल रहे थे, लेकिन थोड़े समय के लिए फिर से आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिली और लास्ट आप देखें तो 1339 का अभी तक का आप देखें तो लो बनाया हुआ नज़र आ रहा है काफ़ी समय के बाद, और यहाँ से आपको बेटर रिवर्सल देखने को मिल रही है और यहाँ पे फर्स्ट टारगेट को भी ब्रेकआउट करता हुआ ये शेयर देखने को मिल रहा है। तो गाइस अगले दिन आपको बुलिश के चांसेस आपको यहाँ पे हो सकते हैं, जो कि प्राइस एक्शन आपको क्लियर कर रहा है कि यहाँ से आपको अप के सिनेरियो देखने शुरू हो चुके हैं और आपको काफ़ी क्लियरली ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है। तो अगले दिन आपको बुलिश के चांसेस हो सकते हैं। चलिए मैं आपको नज़दीकी बुलिश के चांसेस के बाद बन रहे टारगेट आपको क्लियर कराऊं। तो गाइस आप देख सकते हैं इसके टारगेट एक आपके सामने ये भी हो सकता है, जो कि कम समय में आपको 1606 का टारगेट आपको मिल सकता है अगले दिन के कैंडल के बाद। हो सके तो आप इसमें थोड़े समय के लिए आप थोड़ा ही क्वांटिटी Buy करें और आप कंफर्म पूरी तरह से हो, आपको कंफर्मेशन मिले तो आप इसमें अपनी क्वांटिटी और भी ऐड कर सकते हैं और एक कम समय में अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। चलिए आपके साथ एक और टारगेट मैं आपको क्लियर करता हूँ। अगर ये यहाँ तक आता है, काफ़ी समय के डाउन के बाद इसमें रिवर्सल आई है, तो हो सकता है ये इसको भी ब्रेकआउट करे। अगर इसको वे ब्रेकआउट करता है तो आपको एक और टारगेट मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ 1715 का, जो कि यहाँ तक भी आने के चांसेस बन सकते हैं अगर ये इसको ये ब्रेकआउट करता है तो। तो ये जब कम समय में आप चाहें तो अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं।
जैसा कि अगर देखेगा इस थोड़े समय के लिए अगर बन रहे है इसका सपोर्ट को भी देख लें कि अगर ये थोड़े समय के लिए डाउन ट्रेंड बनाते हुए अगर नीचे की ओर आता है, जैसा कि इसने आज टारगेट अचीव किया है, तो थोड़ा समय के लिए प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। अगर नीचे की ओर आता है, डाउन ट्रेंड बनाता है, तो इसका ये सपोर्ट क्या हो सकता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका सपोर्ट आपके सामने 1407 का भी एक बन रहा है। तो आज अगर ये थोड़े समय के लिए बीरिश बनाता है तो आप इसमें intraday भी कर सकते हैं और प्रॉफिट निकाल सकते हैं। वापस से जैसे ही आपको सिग्नल मिले आप अपनी क्वांटिटी ऐड करें और शेयर को बाई करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो है next stock PB fintech limited का चार्ट लगा रखा है, यानी कि इस पॉलीकैब का चार्ट लगा रखा है। आप देखें तो गाइस वन डे के कैंडल के साथ ये आपको लगातार दो दिनों से जो है बुलिश कैंडल प्रोवाइड करा रहा है। और अगर इसके कैंडल स्टिक को फो, फोकस करें तो आप देख सकते हैं कि शेयर में जो है यहाँ आप देखें काफ़ी गिरावट के बाद लगातार आपको अप के सिनेरियो देखने को मिल रहा है, जो कि आप देखें तो काफ़ी क्लियरली यहाँ से ही आपको वन थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन से जो है आपको रिवर्सल जो मिला, यानी कि यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद जो रिवर्सल मिला शेयर काफ़ी ऊपर तक गया और यहाँ पे 487 पे एक बन रहे टारगेट को अचीव किया और फिर से थोड़े समय के लिए कंसोलिडेशन शेयर में देखने को मिले। और शेयर जो है आपको पता है कंसोलिडेशन के बाद शेयर अप या फिर डाउन ट्रेंड ही बनाता है। तो गाइस आप देखें तो यहाँ पे आपको फिर से सिग्नल मिले और थोड़ा डाउन आया, उसके बाद देखें तो आपको फिर से बेटर रिवर्सल देखने को मिली और जो कंसोलिडेशन के पास टारगेट बन रही थी ये इसको भी ब्रेकआउट किया और ऊपर तक शेयर जाता हुआ देखने को मिला, जो कि 533 के टारगेट को बनाकर वापस से बन रहे सपोर्ट को इसने अचीव किया और फिर से रिवर्सल। यानी गाइस देखें तो यहाँ पे प्राइस एक्शन के अनुसार अभी रेगुलर आपको अप के सिनेरियो देखने को मिल रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग के साथ साथ अप के ही सिनेरियो देखने को मिल रहे हैं। और अभी की अगर बात करें तो ये आपको लगातार अप के सिग्नल्स मिल रहे हैं। गाइस अगर बात करें अगले दिन के कैंडल्स की तो गाइस यहाँ पे अगले दिन के कैंडल्स आपको बुलिश के भी हो सकते हैं, क्योंकि आपको बड़े चांसेस आपको क्लियर सिग्नल जो है बुलिश का प्रोवाइड करा रहा है। अगर बात करें इसके सपोर्ट की और टारगेट की तो आइए मैं आपको वन वीक के चार्ट के साथ इसका टारगेट भी क्लियर करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो चार्ट है गाइस ये आपको काफ़ी डाउन आता हुआ देखने को मिला था, उसके बाद जो है इसमें रिवर्सल देखने को मिली है। तो शेयर काफ़ी डाउन आने के बाद जो रिवर्सल मिला है तो ऊपर जाने के चांसेस यहाँ पे काफ़ी हद तक बन रहे हैं। आपको पता है कि शेयर जो है काफ़ी क्लियरली जो है डायरेक्ट 90 डिग्री के साथ में ऊपर की ओर नहीं जाता, अप के सिग्नल्स नहीं देता। इस क्लियर आपको शेयर जो है डायरेक्ट ऊपर तक नहीं पहुंच जाएगा, थोड़े अप्स एंड डाउन्स के साथ, थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग के साथ आपको यहाँ पे शेयर लगातार ऊपर की ओर सिग्नल्स मिल सकते हैं। आप देख सकते हैं तो शेयर में डाउन आए हैं तो ऊपर जाने के चांसेस क्लियर हो ही रहे हैं। आप देखें तो वन वीक के कैंडल के साथ मैं आपको क्लियर कराऊं तो ये लगातार गाइज आप देखें तो करीब तीन महीने से कंसोलिडेट करता हुआ शेयर यहाँ पे देखने को मिल रहा था। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है ब्रेकआउट मिली है जो कि सिक्स हंड्रेड फोर्टी सेवन पे वन वीक के कैंडल के साथ मैं आपको बता रहा हूँ ब्रेकआउट मिली है और यहाँ से सिग्नल आपको क्लियर अप के मिल रहे हैं। आप देखेंगे तो आपके सामने मैं आपको इसका वन वीक के लिए इसका टारगेट बताऊँ तो सेवन हंड्रेड सेवेंटी फाइव का हो रहा है। अगर आप वन वीक के लिए शेयर में आप स्टॉक करना होल्ड करना चाहते हैं शेयर को तो आप वन वीक के लिए रख सकते हैं। आपके सामने सेवन 381 का जो है टारगेट आपके सामने क्लियर हो रहा है, आपको वन वीक में अच्छी प्रॉफिट ये दिला सकता है। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो है वेरॉक इंजीनियरिंग का चार्ट लगा रखा है। वेरॉक इंजीनियरिंग देखें तो गाइस यहाँ पे एक टारगेट यहाँ बना रहा है, जो कि गाइस आप देखें तो पिछले कैंडल के साथ भी इसने टारगेट को अचीव किया था और आज ये फिर से उसी टारगेट को अचीव करता हुआ और शेयर में बीरिश देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें गाइस यहाँ पे प्राइस एक्शन की, तो आप देख सकते हैं प्राइस एक्शन लगातार 239 पे इसने जो एक सपोर्ट दिया था, ऐसा देख सकते हैं 239 पे इसने सपोर्ट दिया था और रिवर्सल भी आपको क्लियर की थी। लेकिन गाइस जब देखें तो यहाँ पे जो है एक टारगेट भी इसने प्रोवाइड किया 282 का और उसके बाद शेयर फिर से डाउन आते हुए आपको वापस से उसी सपोर्ट को अचीव किया और आपको एक बड़ा रिवर्सल फिर से इस शेयर में देखने को मिले। शेयर में रिवर्सल के बाद आप देखें तो एक जो बन रहा था टारगेट 282 का, इसको ये ब्रेकआउट करता हुआ नजर आया और एक टारगेट जो है 295 पे इसने प्रोवाइड कराया और उसके बाद फिर से रिवर्सल देखने को मिली और शेयर में वापस से ये जो है 282 के टारगेट को सपोर्ट बनाता हुआ और इसको अचीव करके रिवर्सल प्रोवाइड किया और उसके बाद आप देखें तो शेयर में लगातार हायर हाई ही देखने को मिलते नजर आ रहे हैं। अगर बात करें अभी के बन रहे टारगेट और सपोर्ट की, तो गाइस अभी देख सकते हैं कि ये जो है इसने एक टारगेट बनाया था 339 का। अभी का नज़दीकी टारगेट मैं बताऊं तो 339 का टारगेट बनाने के बाद शेयर में रिवर्सल देखने को मिली और शेयर आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड थर्टीन, सॉरी, 317 पे आता हुआ देखने को मिला और उसके बाद फिर से रिवर्सल देखने को मिली और टारगेट अचीव करता हुआ फिर अभी आपको बी रिस्क कैंडल दे रहा है। तो अगर बात करें अगले दिन के कैंडल की, तो गाइस अगले दिन के कैंडल आपको बी रिस्क के भी हो सकते हैं क्योंकि अभी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। शेयर में आप देखें तो दो दो बार इसने जो है टारगेट को अचीव किया है, तो थोड़े समय के लिए शेयर में आपको गिरावट के चांसेस बन रहे हैं। हो सकता है अगले दिन आपको फिर से बीरिश कैंडल मिले तो आप इसमें intraday भी कर सकते हैं। अगर बाई चांस इसको यहाँ से रिवर्सल देता है अगले कैंडल के साथ और आपको ये टारगेट भी ब्रेकआउट करता है तो आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। जैसे ही आपको अगर बुलिश कैंडल मिले आप इसमें थोड़ी क्वांटिटी के साथ इंटर करें और आपको जैसे ही ब्रेकआउट मिले आप इसमें अपनी और क्वांटिटी भी ऐड कर सकते हैं और आने वाले टारगेट तक आप अपनी अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसका नेक्स्ट टारगेट क्लियर करता हूं। जैसा कि अगर बात करें इसको टारगेट के बाद बन रहे न्यू रेसिस्टेंस की, तो गाइस आप देख सकते हैं इसको अचीव करने के बाद बन रहा है न्यू रेसिस्टेंस। मैं आपको वन वीक के कैंडल के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने नज़दीकी एक टारगेट बन रही है जो कि 361 का है। अगर ये इसको ब्रेकआउट करके यानी गाइस 300 जो है 39 को ब्रेकआउट करके अगर ये आगे की ओर बढ़ती है तो आप देख सकते हैं टू पे भी ये जा सकती है। गाइस अगर बात करें अगले दिन के कैंडल्स की तो आप वन वीक में देख सकते हैं कि आपको क्लियर जो है अभी आपको सिग्नल बुलिश के ही मिल रहे हैं। काफ़ी नीचे तक शेयर आने के बाद दो दो बार इसने जो इसको ये स्टॉक ये ब्रेकडाउन यानी कि नीचे सपोर्ट के इसने अचीव किया था और उसके बाद जो रिवर्सल दिए हैं आपको क्लियर जो है यहाँ पे बुलिश का सिग्नल प्रोवाइड किया है। बुलिश का सिनेरियो देखने को मिल रहा है, तो अब जाने के चांसेस क्लियर हो रहे हैं। और उसके बाद भी मैं आपको एक और टारगेट क्लियर करूं, जबकि अगर आप थोड़े और समय के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप होल्ड करने के बाद आपको 384 का जो है एक टारगेट मिल रहा है, जो कि आप अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। थोड़े अच्छे समय के लिए अगर आप इसमें इस शेयर में टिके रहे तो आपको अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है। तो गाइस आपको पता है कि मैं इस तरह के शेयर्स हमेशा आपके लिए लेकर आता रहता हूं, तो आप हमें सपोर्ट करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर इसी तरह के रेगुलर वीडियोस आप हमेशा चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करें कि आपकी नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। अगर आपको कहीं भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो कि आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो है सिप्ला लिमिटेड का, लिमिटेड का चार्ट लगा रखा है और वन डे कैंडल के साथ मैं आपको इसका सिग्नल डिस्कस करता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं वन डे कैंडल के साथ अभी आपको ये बियरिश कैंडल प्रोवाइड करा रहा है, लेकिन अगर आप फोकस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जो है अभी आपके सामने एक टारगेट अचीव करता हुआ गाइस आप देख सकते हैं नज़दीकी टारगेट जो है इसने अचीव की थी और इसको ब्रेकआउट करके आगे की ओर बढ़ा था, लेकिन यहाँ पे एक सपोर्ट काफ़ी दिनों का बहुत पुराना देखने को मिल रहा है। वो सपोर्ट को जो है यहाँ पे एक टारगेट बनाता हुआ इसने इसको अचीव किया और वहाँ से एक बड़ी रिवर्सल भी आपको देखने को थोड़ी समय के लिए मिल सकती है, जो कि आप देख सकते हैं अभी आपको आज बड़ा और बियरिश कैंडल देखने को मिल रहा है। वन पॉइंट वन ज़ीरो परसेंट का आज शेयर में गिरावट भी देखने को मिली है। लेकिन अगर बात करें इस अगले दिन के कंफर्मेशन की तो मैं आपको कह सकता हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी दिनों के शेयर में गिरावट आई है। उसके बाद रिवर्सल जो कि आप देख सकते हैं, ये आप देखें तो 800 जो है 60 का जो है सपोर्ट इसने अचीव किया और उसके बाद आपको शेयर में जो है अप के सिनेरियो देखने को मिले और क्लियर जो है लगातार अप के ही सिनेरियो देखने को मिलते नजर आए। ये वापस ये जो है आप देख सकते हैं वापस इसने टारगेट को अचीव किया इतने बड़े समय के बाद और थोड़े समय के लिए शेयर में गिरावट देखने को मिली और यहाँ पे एक सपोर्ट प्रोवाइड कराई है, आपको देख सकते हैं यहाँ पे एक सपोर्ट बनाता हुआ फिर से शेयर जो है टारगेट अचीव करने के बाद भी इसको ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ रहा है पिछले कैंडल के साथ। लेकिन आज के कैंडल के साथ देखें तो फिर से इसमें थोड़े समय के लिए प्रॉफिट बुकिंग देखने को लिए मिल रही है। अगले दिन के कैंडल की बात करें तो अगले दिन आपको बुलिश के भी चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि आपको पता है शेयर अप जाने के बाद थोड़े से प्रॉफिट बुकिंग के बाद सिग्नल आपको फिर से अप के मिलने के चांसेस बनते ही हैं। तो चलिए अगर आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं आपको वन वीक के कैंडल पे क्लियर करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं वन वीक के कैंडल पे आप देखें तो अभी आपको लास्ट कैंडल आपको यहाँ पे बुलिश के ही मिल रहे हैं, क्योंकि अगर बात करेगा इसके पिछले कैंडल्स की तो आप देख सकते हैं शेयर में जो है लगातार अप के ट्रेंड बन रहे थे, टारगेट भी इसने अचीव किया, तो यहाँ पे थोड़े समय के लिए बेरिश कैंडल आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली।
और अभी आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल सिग्नल जो है आपके मिल रहा है। अगर ये अगले दिन इसको ब्रेकआउट करता है तो आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। अच्छी क्वांटिटी के साथ शेयर को बाई करें। आपको कम समय में मैं बता दूं 1067 का एक टारगेट मिल रहा है, जो कि आप इसमें बेटर प्रॉफिट निकाल सकते हैं कम समय में। तो गाइस अगर बात करें अगले दिन के बाद, यानी इसको ये ब्रेकआउट करके आगे की ओर बढ़ता है, जो कि शेयर काफ़ी डाउन था, तो अब जाने के भी चांसेस क्लियर हो रहे हैं। थोड़े समय के लिए आपको प्रॉफिट बुकिंग के साथ साथ शेयर में लगातार अप के सिग्नल्स अभी आपको मिलते नजर आए हैं, तो आगे की ओर भी मिलने का चांसेस क्लियर बन भी रहे हैं। अगर ये इसको ब्रेकआउट करता है, फर्स्ट टारगेट जो कि आपके सामने मिल रही है 1067 की, अगर ये इसको ब्रेकआउट करता है तो आगे की ओर भी बन रहे चांसेस आपको मिल रहे हैं 1126 तक की ये टारगेट आपको प्रोवाइड करा सकती है। शेयर में आपको अच्छी प्रॉफिट आप निकाल सकते हैं। तो चलिए गाइस बिना देर के हुए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो है नेक्स्ट स्टॉक JPPL यानी गाइस गुजरात पीपावाव पोर्ट का मैंने चार्ट लगा रखा है। मैं आपको वन डे का कैंडल पर लेकर चलता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं वन डे कैंडल आपको बुलिश कैंडल प्रोवाइड करा रहा है। और अभी तक का अगर देखेगा इस वन मंथ का चार्ट लगाकर मैं आपको दिखाऊं तो अभी तक का ये देखें तो नज़दीकी में अगर देखें तो अभी तक का ये काफ़ी हाई बनाता हुआ नजर आ रहा है। शेयर काफ़ी क्लियरली जो है इसको ब्रेकआउट के साथ साथ आप देखें तो ब्रेकआउट के बाद भी इसको हाई बनाता हुआ नजर आ रहा है। और शेयर में थोड़ी जो है अभी डाउन देखने को मिल रही है। शेयर जो है काफ़ी ऊपर तक गया था, जो कि आप देखें तो इसने हाई जो है 127.85 रुपीज़ की इसने जो है हाई बनाई है। शेयर में 5.30% का आप देखने को मिला। अगर बात करें इसके अगले दिन के सिग्नल्स की, तो गाइस मैं आपको वापस से वन डे का चार्ट पर लेकर चलता हूं और अगले दिन की आपको इसमें सिग्नल के साथ बन रहे प्रॉफिट का ही मैं आपको क्लियर करता हूँ, क्या आप इसमें अपनी जगह बना सकते हैं या नहीं। तो फिलहाल देखेगा इस तो ये जो है अभी आपको ये लगातार तीन बार जो है चार बार इसने अपने सपोर्ट 107 को इसने अचीव किया और रिवर्सल प्रोवाइड करता है नजर आ रहा है। बार बार गाइस जब देखें तो इसने अचीव किया और ऊपर तक शेयर गया, वापस से थोड़े डाउन आए, वापस से इस सपोर्ट को अचीव किया और फिर से रिवर्सल देखने को मिली और रिवर्सल के बाद फिर से ने इसने जो है 118 के टारगेट को अचीव किया। यानी कि इस दो दो बार इसने टारगेट अचीव किए और आप देखें तो तीन तीन बार इसने सपोर्ट भी अचीव किया है 107 का। उसके बाद रिवर्सल ही क्लियर होते हुए नजर आए। इसने जो है लास्ट बार जो सपोर्ट अचीव किया था उसके बाद बन रहे टारगेट जो है 116 है, जो कि आप देखें तो थोड़े समय के लिए इसमें थोड़ी रिट्रेसमेंट देखने को मिली और वापस से ये बाउंस बैक किया और वापस देखें तो भाई शेयर जो है आपको लगातार इन दोनों टारगेट को ब्रेकआउट करता हुआ काफ़ी ऊपर तक शेयर जाता हुआ मिला। और नज़दीकी में बात करें तो गाइस नज़दीकी में अभी तक का हाई ये देखने को मिल रहा है। अगर बात करें अगले दिन के कैंडल की तो मैं आपको वन वीक के चार्ट पे मैं इसका कैंडल के साथ बन रहे अगले दिन के सिग्नल आपको प्रोवाइड कराऊं तो जैसा कि आप देख सकते हैं कैंडल स्टिक जो है काफ़ी क्लियरली आपको दिखा रहा है कि शेयर में काफ़ी डाउन था। 72 तक प्राइस ये नज़र आ रहे थे। नज़दीकी मैं आपको बताऊं, इससे प्राइस काफ़ी नीचे तक शेयर आया था, उसके बाद जो है काफ़ी ऊपर भी गया था और उसके बाद थोड़े समय के लिए फिर से रिट्रेसमेंट देखने को मिली थी। शेयर जो है नीचे 71 पे आया था, उसके बाद फिर से डाउन देखने को मिला, जो कि शेयर प्राइस अभी आप देखें तो काफ़ी ऊपर तक चलता हुआ नजर आ रहा है। चलिए मैं आपको वन वीक का लेकर चलता हूं और देखेगा इस तो इसने वन वीक के चार्ट में जो कि मैंने आपको थोड़े समय के लिए पहले भी बताया, ये जो है प्राइस एक्शन आपको थोड़े समय के लिए यहाँ पे शेयर में अप देखने को मिला था। लगातार हाइयर हाई के साथ जो है इसने हाई बनाए थे, काफ़ी ऊपर तक गया था। शेयर में फिर से जो है डाउन देखने को मिले थे। तो गाइस आपको पता है कि शेयर अप्स एंड डाउन्स के अनुसार ही चलता है, रेगुलर अप या रेगुलर डाउन नहीं जा पाता। तो उसी तरह जो है अप्स एंड डाउन्स देखने को मिल रहे हैं। शेयर में जो है वापस यहाँ पे रिवर्सल आई है, आप देख सकते हैं शेयर में अप के सिनेरियो देखने को मिल रहे हैं और पिछले को भी जो हाई बनाया था इसको ब्रेकआउट कर आगे की ओर निकला है, तो जाने के चांसेस गाइस आपको ऊपर तक क्लियर बन रहे हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं आपके सामने 130 का एक टारगेट बन रहा है, जो कि इससे थोड़ी समय नीचे ही इसने जो है अभी आपको वापस से शेयर थोड़ा डाउन देखने को मिला। हो सकता है गाइस अगले दिन आपको फिर से बुलिश कैंडल मिले और इसको भी ये ब्रेकआउट करके आगे की ओर निकल सकता है। अगर बात करें गाइस इसके सिग्नल्स की तो आप देख सकते हैं आपको बुलिश के ही चांसेस क्लियर हो रहे हैं, क्योंकि आप समय के देखें तो थोड़े समय के लिए इसने टारगेट अचीव करने के बाद प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और उसके बाद बाई के सिग्नल्स हुए हैं, तो आपको यहाँ पे फिर से बुलिश के चांसेस बन रहे हैं। अगले दिन के लिए गाइस अगर बात करें तो अभी आप चाहे तो थोड़े समय के लिए आप थोड़ा ही क्वांटिटी बाई करें, या फिर अगले दिन भी थोड़े समय के लिए अगर आपको जैसे ही बुलिश का सिग्नल्स देखने को मिले तो आप शेयर में थोड़े क्वांटिटी के साथ ऐड हो और जैसे ही आपको ये ब्रेकआउट करके आगे की ओर निकलता है आप मोर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और कम समय में आपको बन रहा है एक टारगेट जो कि मैं आपको क्लियर करा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कम समय में आपके लिए एक बन रहा है अच्छी टारगेट जो कि आप कम समय में प्रॉफिट निकाल सकते हैं। आपके सामने एक टारगेट बन रहा है 144 का, आप देख सकते हैं 144 का टारगेट आपके सामने क्लियर हो रहा है, जो कि आप एक अच्छी प्रॉफिट वन वीक के अंदर में निकाल सकते हैं। जैसा कि आप बात करेंगे इस, इसके सिग्नल्स के बाद बन रहा है सपोर्ट की, तो मैं आपको क्लियर कराऊं इसका सपोर्ट जैसा कि आप देख सकते हैं अगर अगले दिन थोड़े समय के लिए बीरिश कैंडल बनाता है तो गाइस ये आप देख सकते हैं एक टारगेट जो कि बन रहा था 118 पे, वापस से हो सकता है थोड़े समय के लिए बीरिश कैंडल के साथ आपको यहाँ पे रिवर्सल जो है 118 के बाद देखने को मिल सकती है और 130 के टारगेट को भी ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ सकता है। लेकिन अगर बात करें इसके सिग्नल्स की तो जैसा कि मैं आपको पहले बताया थोड़े समय के लिए ये जो है यहाँ से रिवर्सल क्लियर किया है बीआरएस के बाद, यानी गाइस यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के बाद इसने रिवर्सल दिया तो अब के जाने के चांसेस क्लियर हो रहे हैं। तो ये शेयर को बाई करने से पहले आप जो है इसे वॉच लिस्ट में ऐड करें, आप खुद एनालाइज करें, अगर आप फुल्ली कंफर्म हो तो ही आप इस शेयर में इंटर करें। अगर आपको कहीं भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें और इसी तरह के रेगुलर वीडियोस हमेशा पाने के लिए आप हमारे video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you much, thank you guys.